खाना गगा छेत्र में पिछले शनिवार 19 तारीक को सुबह एक शंकर सानी नामक व्यट्टी की डेड बॉड़ी उसी के ही गाउं के कुछ दूर एक खड़ंजे पर मिली थी जिसके की गले पर धारदार हथ्यार से किये गए वार का निशान था बॉड़ी को शिनाक्त के बाद पोस्ट मॉटम के लिए भेजा गया इस समन्ध में परिजनों दौरा अग्यात के वृद्ध मुकद्मा पंजिकृत कराया गया इस घटना की सूचना मृत्तक के ही साथी एक राजू नामक व्यक्ति को घरवालों को दी गई पुलिस को भी अधिकारियों दौरा फॉरेंसिक टीम दौरा और फीजन दौरा किया गया घटना की परिस्थिती जन साक्षमों को संग्यान में लेते हुए सूचना करता की गतिविद्यों को संग्यान में लेते हुए और जिनको ये एक्यूज कर रहा था उनका भी गतिविद्यों को संग पूछना दी गई थी उसमें भी विरोधा भास्ता जब इससे कड़ाई से पूछनाच की गई तो इसके द्वारा घटना को स्विकारा गया जिसका कि मुख्य कारण बदाया गया कि इसके कुछ रुपए बृतक के उपर उधार थे कि दोनों अक्सर पहले भी आपस में शराप सिवार किया जिससे की गला कटने से उसकी लित्यू हुई और उसके बाद ये वहां से चला गया इसको अरेस्ट किया गया है इसकी निशाद ही पर जो आला कतल है जिससे घटना हुई है वो भी बरामत किया गया है जो कपड़े इसने उस समय पर पहने हुए थे जब घटना क कारित की गई उनको भी ब्रामर किया गया है इसको औरेस्ट करके जेड़ बिज़ जा लागा